नमस्कार, रुआ लोग aaj tak देख रहल बानी। रुआ सभे के पसंदीदा भोजपुरी बुलेटिन एकदम चकाचक और तरोताजा अंदाज में हम लेके आयल बानी। राजनीति, क्रिकेट चाहे कौनो अपराध और फिल्मी दुनिया के खबर हो, एकदम बढ़िया बढ़िया खबर बिना कौने मिर्च मसाला लगाएले हम रुआ खातिर लेकर आयल बानी। ई खबर रुआ खाती है त इहे लगी खबर किसन लागल, ई सब बतावल जाए, तुरंत कमेंट करी। आज के सबसे बड़ खबर दिल्ली के मुख्यमंत्री केजरीवाल के बा, जेकरा के सुप्रीम कोर्ट शराब घोटाला में अंतरिम जमानत दे देले बा। दू जज के पीठ उनुका के एक जून ले अंतरिम जमानत दे दिहले बिया आ दू जून के उनुका के आत्मसमर्पण करे के पड़ी। मानल जाता कि आज ही उ तिहाड़ जेल से बाहरी आ सकता रे। एकरा खातिर पहिले सुप्रीम कोर्ट से लिखित आदेश आई जवन निचला अदालत में जाई। जमानत के शर्त तय कइला के बाद निचला अदालत औपचारिकता पूरा करके केजरीवाल के रिहाई के आदेश जारी करी। ई आदेश तिहाड़ जेल में जाई आ अगर प्रक्रिया समय पर पूरा हो गई त आजू सांझ के खुदे रिहा कर दिहल जाई। यह फैसला के बाद इंडिया गठबंधन के खेमा में खुशी बा त भाजपा उनुकर तुलना अपराधी से करत कहत बिया कि पैरोल पर रिहा होखे वाला अपराधी निहन उनुका के इक्कीस दिन खातिर रिहा कइल जाता। नेता प्रतिपक्ष tejaswi yadav एक बार फिर Chirag paswan पर हमला बोले। Chirag paswan की ओर से आरक्षण पर दिहल बयान के सवाल पर tejaswi yadav कहले कि एकरा पर ज्यादा टिप्पणी करे के जरूरत नहीं खे। Chirag paswan खुद कहत रहले कि हम ईगो समृद्ध दलित हौवे, उ लोग के आरक्षण वापस करे के चाही। पीएम मोदी Chirag paswan के संगे अन्याय कैले बाड़े, अपना बाबूजी के मूर्ति फेंक दिहलस, आपन घर खाली करा लिहलस, आपन पार्टी टूट गईल, ओह लोग के पार्टी के प्रतीक जवन बंगला रहे उ छीने के काम भइल। घर में चाचा भतीजा के बीच झगड़ा भड़कावे के बाद भी Chirag paswan मोदी जी के हनुमान बनल बाड़े। कवनो स्वार्थी आदमी मोदी जी के संगे ना रहित, लेकिन पता ना Chirag paswan के आपन सोच बा कि ना, उनुका केहू के संगे रहे के आजादी बा। अब एह बयान पर Chirag paswan जवाबी कार्रवाई कैले बाड़े। Chirag paswan जवाब देत कहले कि चुनाव पारित होखला के संगे ए लोग के भाषा के गरिमा गिरता, उ लोग हमेशा से ऐसन कहत आयल बाड़े। एह दौरान Chirag paswan भी जनसंख्या के मुद्दा पर tejaswi yadav के निशाना बनवले। बिहार में राजनीतिक उथल पुथल के बीच तेजस्वी अबूरी चिराग एक दूसरा पर हमला करे के कवनो मौका नईखन छोड़त। राष्ट्रीय लोक मोर्चा के अध्यक्ष upendra kushwaha शुक्रवार के karakat lok sabha क्षेत्र से एनडीए के उम्मीदवार के रूप में नामांकन दाखिल कैले। नामांकन दाखिल करत समय अपना समर्थकन के संगे पहुंचल upendra kushwaha कहले कि उनुका केहू से कवनो मुकाबला नहीं खे।
पछिला एक दशक में प्रधानमंत्री मोदी बहुत काम कइले बाड़े, जवना से जनता बहुत प्रभावित भइल बा। उपेंद्र कुशवाहा निर्दलीय उम्मीदवार pawan singh के बारे में पूछल गईल सवाल के जवाब देले। एह सीट पर उनुका के इंडिया गठबंधन के उम्मीदवार राजाराम सिंह कुशवाहा से मुकाबला के सामना करे के पड़त बा। तबो pawan singh के मैदान में उतरला का बाद काराकट में मुकाबला त्रिकोणीय लागत बा। pawan singh के चुनाव लड़े के बारे में राष्ट्रीय लोक मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष upendra kushwaha कहले कि ना त उनुका से प्रभावित बाड़े अवूरी ना उनुका जनता पर कवनो असर दिखाई देता। उ कहले कि यदि pawan singh अपना के भाजपा के सदस्य कहतारे त भारतीय जनता पार्टी के उनुका खाती चिंतित होखे के चाही। हमनी के ओ लोग के चिंता करे के जरूरत नइखे। उ जोर देत कहले कि pawan singh चुनाव लड़तारे त कवनो फर्क नइखे पड़त। गुरुवार के upendra kushwaha से एक दिन पहले भोजपुरी पावर स्टार pawan singh निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में आपन नामांकन दाखिल कइले रहले। केदारनाथ धाम के कपाट आजू भक्तन खातिर खुलल बा। उद्घाटन के पवित्र क्षण के हजारों श्रद्धालु साक्षी रहले। एह दौरान सामने आयल भक्तन के उत्साह आ आस्था के तस्वीर निश्चित रूप से हर्ष आ उत्साह से भरल रहे। बाबा के सहयोग से भक्त लोग पहाड़ी पर चढ़ गईल। आज ही सही दरवाजा खुलल भक्तन के सगरी थकान खत्म हो गई। फिर बाबा केदार के जयकार से जगह गूंज उठल। चारधाम यात्रा केदारनाथ, गंगोत्री आ यमुनोत्री धाम के कपाट खुलला से शुरू होकी। आज संस्कार के मुताबिक केदारनाथ धाम के कपाट खुल गईल बा, जवना में भक्त लोग के सबेरे सात बजे दर्शन कईल जा सकता। एह दौरान हेलीकॉप्टर से फूलन के बरसात भइल। बाबा केदार के पंचमुखी डोली हजारों श्रद्धालु के जयकार से केदारनाथ पहुंचल बा। एकरा संगे संगे भक्तन खातिर यमुनोत्री के दरवाजा भी खोलल गईल बा। केदारनाथ धाम में मंदिर के खुलले के मौका पर सीएम धामी अपना पत्नी के संगे मौजूद रहले अवुरी बाबा केदार के आशीर्वाद ले ले। शुभ समय में आजू सबेरे केदारनाथ धाम के कपाट भक्तन खातिर खोलल गईल। बाकिर एकरा से पहिले भी सरकार आ प्रशासन के बेहतर सुरक्षा व्यवस्था के दावा पर्दाफाश हो गईल। स्थिति अइसन रहे कि सब अधिकारी हेलीकॉप्टर से धाम पहुंचल रहले अवुरी पैदल चले वाला के देखभाल करे वाला केहू ना रहे। प्रियंका गांधी वाड्रा उत्तर प्रदेश के अमेठी लोकसभा सीट कांग्रेस के जीते खातिर प्रचार के मैदान में आपन पूरा ताकत लगावत बाड़ी। एह सीक्वेंस में ऊ मतदाता से भावनात्मक रूप से जुड़ल कोशिश करत लुकत बाड़ी। एह दौरान ऊ अपना पिता राजीव गांधी के याद करत देखल गईली। ऊ राजीव गांधी के हत्या के दिन के जिक्र कैले। दरअसल अमेठी जिला के बहादुर विकास प्रखंड क्षेत्र के तेंदुआ गांव में स्थित एगो मैदान में इंडिया अलायंस के कार्यकर्ता सम्मेलन के आयोजन भइल रहे।
सम्मेलन में कांग्रेस, सपा, आम आदमी पार्टी के अधिकारी आ कार्यकर्ता भी मौजूद रहले। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी कार्यकर्ता सम्मेलन में पहुंच के कार्यकर्ता के संबोधित कैली। प्रियंका गांधी कहली कि अमेठी के जनता के रिश्ता प्रेम के बा, ई कबो ना जाई। त लोग के भोजपुरी भाषा में aaj tak के ई बुलेटिन कैसन लागल जरूर बताई, काहे कि हमनी खबर रुआ खातिर लेके आयल बानी जा। आ रुआ लोग के दिहल सुझाव हमनी खातिर बहुत जरूरी बा। आपन खूब ध्यान रखल जाए। कल फेर रुआ खाती खबर लेके आयल जाए भोजपुरी भाषा में।